पिछले एपिसोड में आपने देखा कि मैगी वीर को जंगल में ले जाता है, जहां से सलोनी और मानव वीर को जंगल में छोड़कर भाग आते हैं। मैगी वीर को रहस्य बताता है। वीर को जब अपने पुनर्जन्म के बारे में पता चलता है, उसके होश उड़ गए। अब आगे।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता।
आका, ये तुम्हारा पुनर्जन्म है, इसलिए हर घटना तुमसे जुड़ी हुई है।
अगर ये मेरा पुनर्जन्म है तो फिर मिर्जापुर अब पहले जैसा क्यों नहीं है?
मिर्जापुर में अभी चेहरे बदले हैं, आज भी लड़ाई वर्चस्व की है।
जब तक मैंने सच को नहीं जाना था मैं बहुत खुश था तब तक, लेकिन तुमसे मिलने के बाद बहुत उलझन में पड़ गया हूँ।
अच्छा, मैंने तुम्हें उलझन में डाला है। ठीक है, मैं तुमको जंगल से बाहर छोड़ आता हूँ। मैंने तुमको जो भी बताया है तुम सब भूल जाओ, उलझन से निकल जाओगे। मैं अब तुमको कुछ नहीं बताऊंगा।
मैगी गुस्सा होकर दूर जाकर खड़ा हो गया। वीर मुस्कुराया।
मैगी जी, मैं ये सारी बातें सुनकर बहुत उलझ गया था, इसलिए तुमसे बोल दिया। अब गुस्सा छोड़ दो और मुझे मिर्जापुर के बारे में बता दो।
नहीं, मैं अब कुछ नहीं बताऊंगा।
अच्छा जी, अब तुम भी मुझसे गुस्सा रहोगे। <laughs>
वीर हंसने लगा। वीर की हंसी देखकर मैगी भी खुद को हंसने से रोक नहीं पाया और फिर दोनों तेज तेज हंसने लगे। दूसरी तरफ मिर्जापुर में जीनत का इलाज अभी चल रहा था। अशद जीनत से मिलने हॉस्पिटल आया।
जीनत, अब कैसी हो?
जब मुझे गोली लगी थी तब तुम छोड़कर भाग गए थे और उस दिन से हॉस्पिटल भी अब आए हो।
मेरा वहां से भागना ठीक था, क्योंकि अगर मैं वहां से नहीं भागता तो वो लोग मुझे भी गोली मार देते।
ओह, कैसे? ओह
अब मैं जिंदा बच गया हूँ, अब मैं तुम्हारे लिए लड़ूंगा।
नहीं, अपने लिए अब मैं खुद लड़ूंगी।
तुम हॉस्पिटल के बेड पर पड़ी हो।
मैं बहुत जल्द इस बेड से उठूंगी और लड़ूंगी भी।
डर डर कर रहने वाली अब गुंडों से लड़ेगी।
मुझे अब किसी का कोई डर नहीं है, तुम भी जा सकते हो।
मैं क्यों जाऊंगा, मैं भी तुम्हारे साथ हूँ।
चलो, कुछ तो अच्छा सोचा। अशद चला गया। वीर का सारा परिवार दुख में बैठा था। तभी दादू बाहर से आए।
क्या हुआ, इतने शांत क्यों हो सभी?
वीर कई दिनों से घर नहीं आया है।
उससे फोन से भी बात नहीं हो पाई है। मुझे लगता है कि वीर अपनी मंजिल के लिए निकल गया है, लेकिन उसने मुझे भी नहीं बताया। मैंने ही उसे मटका दिया। मुझे तो बताकर जा सकता था। क्या हुआ, आप इतने सोच में क्यों पड़ गए? कुछ नहीं, आप चिंता मत कीजिए, मैं वीर को जल्दी ढूंढ लाऊंगा। नहीं, वीर दोस्तों के साथ गया होगा, वो खुद वापस आ जाएगा। नहीं, आप तो जानते ही हो कि हमारे कितने दुश्मन हैं, इसलिए किसी पर भी विश्वास नहीं कर सकते हैं।
दोस्तों के साथ बता कर जाता था, लेकिन इस बार किसी से कुछ बोलकर ही नहीं गया है।
ये लड़का बहुत लापरवाह हो गया है। मैं इसको मिर्जापुर की गद्दी सौंपना चाहता हूँ, लेकिन वीर को कोई फिक्र ही नहीं है। इतने छोटे छोटे लक्ष्यों के लिए वीर का जन्म नहीं हुआ है। इन लोगों को कैसे समझाऊं कि भगवान ने उसे कुछ बड़ा और अच्छा करने के लिए भेजा है। क्या हुआ, आप वीर के बारे में कुछ जानते हैं? इस बात से क्या अर्थ है तुम्हारा? अगर वीर ने मुझे कुछ बताया होता तो मैं तुमको जरूर बताता। माफ कीजिए, मुझे आपकी मुस्कान से ऐसा लगा। कोई नहीं, वीर आ जाएगा।
हाँ, वीर अपने नाम के जैसे बहुत बहादुर है।
उसकी चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। सभी अपने अपने कमरे में चले गए। वीर की दादी और दादू मटके का सच जानते थे। वीर ने दादू के कमरे में आकर अपने jadui शीशे में वीर को देखा और देखकर हंसने लगे।
सब बेवजह परेशान हो रहे हैं। वीर जंगल में मैगी के साथ है।
वीर को मैगी मिल गया।
जिस जगह वीर अभी है वहां मैगी के बिना जाना संभव ही नहीं था।
ईश्वर वीर को उसके लक्ष्य में कामयाब करे।
हम्म, हम चाहकर भी वीर की कोई मदद नहीं कर सकते हैं, सिर्फ ईश्वर से प्रार्थना कर सकते हैं।
वीर के दादू दादी बातें करने लगे। सलोनी और मानव अपनी कार से सड़क पर जा रहे थे। तभी रास्ते में उनको अशद ने अपने दोस्तों के साथ घेर लिया। सलोनी ने अपनी थार रोकी और चारों तरफ देखा। अशद खड़ा होकर मुस्कुरा रहा था।
अब क्या करें?
अब लड़ाई के अलावा कर भी क्या सकते हैं?
लेकिन ये इतने ज्यादा लोग हैं और अब हमारे साथ वीर भी नहीं है। वीर की वजह से ही मैं बड़े बड़े पंगे लेता था।
अब क्या करूं? वीर को तो हम मुसीबत में छोड़कर आ गए और अब तक उससे पूछा भी नहीं कि वो कहाँ है।
अब पछतावा करने का वक्त नहीं है।
तभी अशद अपनी बंदूक के साथ सलोनी के पास आया और उसे बाहर निकालने का इशारा किया। सलोनी और मानव ने एक दूसरे की तरफ देखा और दोनों ने अपनी पिस्टल उठाई और गाड़ी से बाहर आए। सलोनी ने एक हाथ से अशद का गला पकड़ा और उसे अपनी गाड़ी के बोनट पर गिरा दिया और उस पर अपनी पिस्टल तान दी। दूसरे लोग उसे बचाने आए, लेकिन मानव भी बंदूक लेकर तैयार खड़ा था।
ए पागल लड़की, पागल हो क्या तुम? मुझे छोड़ो, मुझे गोली मत मारना, नहीं तो मैं मर जाऊंगा।
अपनी मौत से मुकाबला करने आया था, लेकिन अब आंखें भी नहीं मिला पा रहा।
मैं वापस जा रहा हूँ, मुझे माफ कर दो, कोई भी गोली मत चलाना, सभी गाड़ी में बैठो।
अशद के सारे दोस्त गाड़ी में जाकर बैठ गए। आज आखिरी बार छोड़ रही हूँ, अगली बार उलझा तो तुझे दुनिया छोड़नी पड़ेगी। सलोनी ने अशद को छोड़ दिया। अशद जान बचाकर भागा। वो अपने दोस्तों के साथ वहाँ से भाग गया। मानव और सलोनी भी वापस गाड़ी में बैठ गए।
अरे वाह, वो लोग इतने सारे थे, फिर भी जान बचाकर भागे हैं।
ताकत के साथ साथ दिमाग का होना भी जरूरी है। शरीर, ताकत और झुंड हाथी के पास भी होता है, लेकिन जंगल का राजा शेर होता है। कुछ समझ आया?
हाँ, थोड़ा थोड़ा।
कोई नहीं, साथ रहोगे तो तुम भी जान जाओगे।
<laughs> बिल्कुल।
वीर के पास चले?
लेकिन मैं तो वो जगह भी भूल गया हूँ, अब उसे कैसे ढूंढेंगे?
मुझे रास्ता याद है।
हमें वीर को मुसीबत में अकेले छोड़कर नहीं आना चाहिए था।
हाँ, लेकिन इस बार वीर को कभी नहीं छोड़ेंगे। दोनों साथ साथ वीर को ढूंढने निकल गए। सलोनी और मानव जंगल में पहुंचे। शाम भी बहुत हो चुकी थी। जंगल तक का रास्ता मुझे याद था, लेकिन जंगल में अब कहाँ से जाना है इसके बारे में नहीं पता है।
हाँ, मुझे तो यहाँ के सारे रास्ते ही एक जैसे लग रहे हैं।
ये जंगल है, यहाँ साइन बोर्ड नहीं होते।
हमने वीर को एक नदी के पास छोड़ा था,
लेकिन अब यहाँ से नदी कितनी दूर है और कहाँ है ये कैसे पता लगाएं?
जिस तरफ से ठंडी हवाएं आ रही होंगी उस तरफ नदी है।
तुम हमेशा फंसवाते हो।
नहीं, इस बार रास्ता ठीक बताया है, तुम ठंडी हवाओं को फॉलो करो, हम पहुंच जाएंगे।
सलोनी ने मानव की बात मान ली और उसी दिशा में चलने लगी। जंगल में आगे चलकर पेड़ ही पेड़ आ रहे थे।
जैसे तैसे सलोनी गाड़ी आगे से निकाल रही थी। मुझे नहीं लगता कि गाड़ी ज्यादा दूर तक जा पाएगी।
हाँ, शायद हम गलत रास्ते पर आ गए हैं। मैगी ने उस दिन सही रास्ते से पहुंचाया था।
मुझे वीर की चिंता है, न जाने मैगी ने वीर के साथ क्या क्या किया होगा।
नहीं, वीर बहुत बहादुर है, उसे कोई परेशानी नहीं हो सकती।
मैगी जादूगर है इसलिए दिल घबरा रहा है। तभी सलोनी की कार पेड़ों के बीच में फंस गई। वो आगे नहीं जा पा रही थी। सलोनी ने पीछे मुड़ने की कोशिश की, लेकिन पीछे बहुत सारे भेड़िए खड़े थे। सलोनी और मानव डर गए। आगे जाने का कोई रास्ता नहीं है, लेकिन पीछे इतने सारे भेड़िए हैं, अब क्या करें? आज बहुत बुरी तरह से फंसे हैं।
आदमी रूपी भेड़िया से तो बचकर आ गए, लेकिन अब इनसे तो भगवान ही बचा सकता है।
ये सब देखकर तो अब वीर की याद आ रही है और बहुत पछतावा हो रहा है कि यहाँ जानवरों के बीच में वीर को छोड़कर नहीं जाना चाहिए था।
सलोनी, अब तुम ज्यादा सोचो मत, वीर जहाँ भी होगा ठीक होगा।
मुझे चिंता यह है कि वीर अब इस दुनिया में होगा भी। इतना कहकर सलोनी की आंखों में आंसू आ जाते हैं। मानव ने गाड़ी से बाहर हवा में गोली चलाई, लेकिन भेड़िया भागे नहीं, बल्कि गाड़ी के चारों तरफ खड़े हो गए और अपनी आवाजें निकालने लगे। भेड़िया गाड़ी के बोनट पर बैठ गया और गाड़ी के शीशे को तोड़ने की कोशिश करने लगा, लेकिन सलोनी और मानव दोनों कांपने लगे। भेड़िया हटने का नाम ही नहीं ले रहा था। सलोनी ने हिम्मत करके अपनी पिस्टल बाहर निकाली और गोली चलाने की कोशिश की, लेकिन पास खड़े भेड़िए ने सलोनी का हाथ पकड़ लिया। सलोनी और मानव के होश उड़ गए। सलोनी बहुत जोर से चीखी। कहानी जारी रहेगी। क्या सलोनी और मानव भेड़ियों के झुंड से बच पाएंगे? क्या सलोनी अपने प्यार वीर को ढूंढ पाएगी? और क्या मैगी वीर को उसकी मंजिल तक पहुंचाने में सफल हो पाएगा? जानने के लिए देखते रहिए मिर्जापुर एक jaadui nagari सीजन 3।